isometric champ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम मोहित वर्मा है।
आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि prism और pyramid के बीच में क्या डिफरेंसेस होते हैं। चलिए शुरू करते हैं। Prism में दो बेस होते हैं, जबकि pyramid में केवल एक ही बेस होता है। Prism की हाइट प्रत्येक बिंदु से समान दूरी तक ली जाती है। pyramid की हाइट केंद्र से निश्चित दूरी तक ली जाती है। दोस्तों, इस बात का ध्यान देना कि prism में हाइट हम हर बिंदु से लेते हैं, लेकिन pyramid में हम उसकी हाइट हर बिंदु से नहीं बल्कि सेंटर से लेते हैं। Prism की भुजाएं ऊपर जाकर एक जगह पर नहीं मिलती है, इसकी भुजाएं समांतर ही रहती हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं इसकी भुजाएं एकदम पैरेलल जा रही है। pyramid की सभी भुजाएं ऊपर जाकर एक ही जगह पर मिल जाती हैं। Prism की हाइट वाली सभी भुजाओं का आकार आयत होता है। दोस्तों, आप देख सकते हैं जितनी भी इसकी भुजाएं हैं हाइट वाली, आप देख सकते हैं वो सारी एक रेक्टेंगल शेप बना रही हैं, जबकि pyramid की हाइट वाली सभी भुजाओं का आकार त्रिभुज होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे चित्र में ट्रायंगुलर शेप बन रहा है, जबकि यहाँ पे रेक्टेंगुलर शेप बन रहा है। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुई होगी। मगर अगर आपको अभी भी इस टॉपिक में कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं अब आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।